Alright aspirants, welcome back to our YouTube channel. Myself Anurag, your mentor for regulatory body exam. So guys, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Finance के one of the basic topic that is time value of money. So start करते हैं वीडियो को। एंड एंड गाइस, जैसा कि हम जानते हैं कि Finance का जो बेसिक एम है that is to grow your money. And time value of money एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो हमें बताता है कि किस तरह से हम अपने मनी को ग्रो करेंगे। एंड गाइस, आपने कई बार सुना होगा अपने पेरेंट्स या फिर ग्रैंड पेरेंट्स से कि आज का हंड्रेड रुपीज़, सॉरी, उनके टाइम का हंड्रेड रुपीज़ आज के वन थाउजेंड रुपीज़ के बराबर है। सो गाइस, ये जो वैल्यू चेंज हो रही मनी की, ये किस तरह से हो रही है, क्या कॉन्सेप्ट है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आज के इस लेक्चर में। सो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले कि आज की इस वीडियो में हम क्या-क्या टॉपिक्स को कवर करेंगे। सो गाइस, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे about the meaning of time value of money, कि जो बेसिकली ये हमारा टाइम वैल्यू ऑफ मनी है ये है क्या। एंड then next हम बात करेंगे about the reasons behind the time value of money. Next हम बात करेंगे about the techniques of time value of money. So सबसे पहले हम बात करते हैं about the meaning of time value of money. So guys, meaning of time value of money को अंडरस्टैंड करने के लिए सबसे पहले हम कंसीडर करते हैं एक एग्जाम्पल को। अब गाइस, let us suppose मेरे पास वन लाख रुपीज़ हैं एंड मेरे पास दो ऑप्शन है। पहला कि मैं इसे इमीडिएट स्पेंड कर दूं, लाइक आईफोन परचेज कर लूं या कोई भी अदर चीज़ जिससे मुझे इमीडिएट सेटिस्फैक्शन मिल जाए। बट सेकेंड ऑप्शन मेरे पास रहता है कि मैं इस पर्टिकुलर अमाउंट को कहीं इन्वेस्ट कर दूं। एंड let us suppose मैंने डिसाइड करा कि मैं इसे बैंक में डिपॉजिट कर दूंगा। एंड जब मैं इसे बैंक में डिपॉजिट करूंगा तो बैंक मुझे इस पर इंटरेस्ट प्रोवाइड करेगा। And let us suppose bank ने कहा कि मैं आपको फाइव परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट प्रोवाइड कर रहा हूँ। सो आफ्टर वन ईयर मेरा जो अमाउंट होगा वो बिकम हो जाएगा one lakh five thousand rupees. Means मेरा मनी जो आज मेरे पास वन लाख है, इन अपकमिंग ईयर वो कन्वर्ट हो जाएगा वन लाख फाइव थाउजेंड रुपीज़ में। सो, मेरा मनी क्या हुआ, ग्रो करा। एंड यही कॉन्सेप्ट है टाइम वैल्यू ऑफ मनी का कि हमें अपने मनी को ग्रो कराना है। इसे थोड़ा और अच्छे से समझते हैं विद अनदर एग्जांपल। अब let us suppose कि मैं आपको एक चॉइस देता हूँ कि आपको मैं वन लाख रुपीस दूंगा, बट पहली कंडीशन है ये वन लाख रुपीस आप आज ले लोगे, टुडे आपको मिलेगा। एंड सेकेंड कंडीशन है ये वन लाख रुपीस आज से एक साल बाद आप लोगे। सो, इसमें आप क्या प्रेफर करोगे? वेल, जो वाइज पर्सनस होंगे जिन्हें Finance की नॉलेज होगी, सो, उन लोगों को वन लाख रुपीस आज ही चाहिए होगा, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि आज मेरे पास जो अमाउंट है मैं उसे इन्वेस्ट करके ग्रो कर लूँगा। आइदर मैं उसे स्टॉक में इन्वेस्ट करूँ, रियल इस्टेट में इन्वेस्ट करूँ या ट्रेडिंग करूँ या फिर S I P, these all things. So इससे क्या होगा, मेरा मनी जो है आफ्टर वन ईयर ग्रो कर जाएगा। बट अगर मैं आफ्टर वन ईयर वन लाख रुपीज़ लूँगा तो मेरा जो ये वन ईयर का गैप होगा ये प्रॉब्लम करेगा और ये कभी भी फिल नहीं होगा। जो टाइम वैल्यू ऑफ मनी का मीनिंग है that is जो आपके पास करंट में अमाउंट है उसकी वैल्यू क्या है, ज़्यादा है rather than जो अमाउंट आपके पास फ्यूचर में होगा उसकी वैल्यू से। मीन्स आज आपके पास जो अमाउंट है आप उसे ग्रो कर सकते हो, बट जो कल अमाउंट आएगा उसको ग्रो करने में आपको ज़्यादा टाइम लगेगा। मीन्स ये जो वन ईयर का गैप होगा ये ज़्यादा हो जाएगा। सो, यहाँ से हमारा जो time value of money का मीनिंग निकलता है, that is money which you holds today is more valuable than money you hold in future. So this is about the meaning of time value of money, और इसी पर पूरी Finance बेस्ड है हमारी। सो गाइस, अब बात करते हैं कि हमारा ये जो मनी है इसकी ये जो वैल्यू है ये चेंज क्यों होती है, इसके पीछे रीजंस क्या हैं। So there are four reasons. सबसे पहला हमारा जो रीज़न है that is आपकी अपॉर्चुनिटीज़ फॉर इन्वेस्टमेंट रहती हैं। मींस अभी आपके पास करेंटली, जैसे मैंने प्रीवियस स्लाइड में एग्जांपल दिया कि करेंटली आपके पास जो अमाउंट है आप उसे इन्वेस्ट कर सकते हो। बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास, लाइक एस आई पी हो गया, स्टॉक मार्केट हो गया, रियल इस्टेट हो गया, या फिर हम अपने अमाउंट को बैंक में ही रख सकते हैं, सेव कर सकते हैं एंड वहाँ से हम इंटरेस्ट ले सकते हैं। सो, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं फॉर इन्वेस्टमेंट जिससे हम अपने मनी को ग्रो कर सकते हैं, और क्योंकि हमारा जो मनी आज हमें मिलेगा उसे हम आज ही ग्रोथ पे लगा देंगे तो फ्यूचर में हमें उससे ज़्यादा रिटर्न्स मिलेंगे। सो, ये सारी चीज़ें जो हैं इन्वेस्टमेंट की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ये एक बड़ा रीज़न है जिस वजह से लोग, जिस वजह से जो वैल्यू है मनी की वो चेंज होती रहती है। नाउ गाइस सेकंड पॉइंट की बात करें that is risk and uncertainties. So guys previous example की बात करें तो जैसे कि मैं आपको वन लाख रुपीज़ आज दे रहा था, आपके पास चॉइस थी या तो आप आज ले लीजिए या फिर आज से एक साल बाद लेंगे। सो, यहाँ पर क्या है, प्रेजेंटली आप इसलिए रेफ़र करोगे कि अभी मैं अपने मनी को ग्रो कर लूँगा, फ्यूचर का कोई भरोसा नहीं। Means there are, there are many uncertainties, like जैसे अभी पेंडेमिक आया था, ऐसे भी बहुत सारे क्लैमिटीज़ आ सकती हैं। सो, उस पर्टिकुलर सिचुएशन में जो अमाउंट है मिलना वो थोड़ा सा टफ होगा। सो, जो रिस्क और अनसर्टेनिटीज़ हैं उसी को बियर करने के लिए पर्सनस क्या करते हैं, टाइम वैल्यू ऑफ मनी को रिफ़र करते हैं। एंड नेक्स्ट हमारा पॉइंट है that is important point, that is your inflation. अब गाइस इन्फ्लेशन वर्ड से हम पहले से फैमिलियर हैं कि करंटली प्रीवियसली आज से कुछ साल पहले हम कुछ भी uh, कोई भी चीज़ परचेज़ करते थे उसका प्राइस कम था as compare to today. For let us suppose जैसे कि हमारे घर में आज से कुछ ईयर्स पहले जो राशन आता था अगर वो टू थाउजेंड रुपीज़ का आता था तो करंटली अगर हम मंथली राशन की बात करें तो वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ का आ रहा है। सो ये क्या है, ये हमारा एक इन्फ्लेशन है। सो, इसी फैक्टर की वजह से क्या है, हम हमारा जो मनी की वैल्यू है वो चेंज हो रही है और इसी वजह से हम मोर एंड मोर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं ताकि हमारा जो मनी है वो ग्रोथ कर सके।
एंड हमारा फोर्थ एंड लास्ट रीज़न है दैट इज़ योर कंजम्पशन, और ये डायरेक्टली डिपेंड करता है ऑन इन्फ्लेशन। मीन्स कि जिस तरह से मैंने आपको राशन का एग्जांपल दिया, तो हमारी क्या है कंजम्पशन जो है वो चेंज हो रही है। मीन्स अमाउंट के हिसाब से हमारी कंजम्पशन चेंज हो रही है। मीन्स प्रीवियसली अगर हम 2000 का राशन कंज्यूम कर रहे थे in in a month, recently currently हम क्या कर रहे हैं 5000 का राशन कंज्यूम कर रहे हैं। सो, इसी कंजम्पशन की वजह से हम अपने फ्यूचर को सिक्योर कर पाएँ तो हम क्या करते हैं अपने मनी को ग्रो करने की कोशिश करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिससे हमारा मनी जो है वो ग्रो करे एंड इन फ्यूचर हम उसे कंजम्पशन में यूज़ कर सकें। सो, ये रीजंस हो गए regarding your time value of money. अब गाइस बात करते हैं कि ये जो time value of money, ये जो वैल्यू, जो मनी की वैल्यू चेंज हो रही है, ये क्या-क्या टेक्निक्स को यूज़ करके हम कर सकते हैं। सो, सबसे पहले टेक्निक को समझने से पहले हम बेसिक कॉन्सेप्ट को समझते हैं, that is your present value and future value. ये बेसिकली होते क्या है। सो प्रेजेंट वैल्यू की बात करें गाइस, तो प्रेजेंट वैल्यू आपकी वो करंट वैल्यू होती है जो आपका मनी आज होल्ड करता है। मीन्स आज आपके पास जो भी अमाउंट है उसकी जो प्रेजेंट वैल्यू है, लेट अस सपोज कि मेरे पास टेन थाउजेंड रुपीज़ है मेरे बैंक अकाउंट में, तो मेरे मनी की जो वैल्यू है आज की डेट में वो टेन थाउजेंड रुपीज़ ही रहेगी। एंड फ्यूचर वैल्यू जो हमारी होती है बेसिकली होती है the value which money will possess in future. Means currently मेरे पास अकाउंट में टेन थाउजेंड रुपीज़ थे एंड बैंक मुझे अगर फाइव परसेंट का इंटरेस्ट रेट प्रोवाइड करता है तो आफ्टर वन ईयर जो मेरी फ्यूचर वैल्यू होगी अमाउंट की, that would be ten thousand five hundred rupees. So मेरा मनी क्या कर रहा है, ग्रो कर रहा है। अब ग्रो कर रहा है मीन्स मैंने ये फ्यूचर प्रेडिक्ट करा तो मेरा जो ये फ्यूचर की वैल्यू होगी मेरे अमाउंट की, that is ten thousand five hundred rupees. अब फ्यूचर वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, सिंपल सा है। मीन्स मेरा प्रेजेंट वैल्यू जो थी वो टेन थाउजेंड रुपीज़ थी, इस पर इंटरेस्ट मुझे कितना मिल रहा है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिल रहा है, तो मेरी फ्यूचर वैल्यू जो हो जाएगी वो सॉरी ten thousand five hundred rupees हो जाएगी। So this is basically how present value and future value works. अब गाइस बात करते हैं अबाउट द टेक्निक्स जिनका यूज़ करना है हमें for our time value of money. अब सबसे पहला हमारा जो सबसे पहली हमारी जो टेक्निक है that is our simple interest, already हम इससे फैमिलियर हैं। एंड नेक्स्ट हमारी है कंपाउंड इंटरेस्ट, और इन दोनों ही टॉपिक से हम फैमिलियर हैं, आइदर वो हमारे क्वांट सेक्शन हो या फिर हमने क्लास टेंथ में इसे अच्छे से पढ़ा है। नेक्स्ट इसी कंपाउंड इंटरेस्ट से रिलेटेड आता है कंपाउंडिंग फ्रीक्वेंसी, इसको भी हम अंडरस्टैंड करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अबाउट द सिंपल इंटरेस्ट. अब गाइस सिंपल इंटरेस्ट की बात करें तो यहाँ पे जो बेसिक पॉइंट है दैट इज़ कि हमारा जो प्रिंसिपल रहता है वो हर ईयर के लिए सेम रहता है, चेंज नहीं होता है। अब इसको समझते हैं with the help of example. So let us suppose मेरे पास वन थाउजेंड रुपीज़ अमाउंट है एंड ये जो मेरा वन थाउजेंड रुपीज़ है इस पर मुझे टेन परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है फॉर 3 years. So आज से 3 इयर्स के बाद मेरा जो अमाउंट होगा, जो इंटरेस्ट मुझे मिलेगा वो बेसिकली क्या मिलेगा, उसके लिए हमें सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला यूज़ करना है। आप सभी ऑलरेडी अवेयर हैं इस पर्टिकुलर फॉर्मूले से, तो हमें सिंपल सा क्या करना है, इस फॉर्मूले में वैल्यूज़ को फीड करना है। तो 1000 into ten into three divided by hundred, so hundred would be ये। सो यहाँ से हमारा 300 रुपीज़ जो है वो हमारा क्या हो गया, इंटरेस्ट हो गया जो मुझे आफ्टर 3 इयर्स मिलेगा। सो मेरा अमाउंट जो होगा, जो करेंटली 1000 है, आफ्टर 3 इयर्स ये पर्टिकुलर अमाउंट क्या हो जाएगा, 1300 रुपीज़ हो जाएगा। So this is basically how simple interest works. बहुत सिंपल है, आपको समझ आ गया होगा। सो गाइस अब बात करते हैं about the compound interest. So compound interest की बात करें तो यहाँ पे आपका जो पर्टिकुलर प्रिंसिपल अमाउंट होता है ये क्या होता है, डिफरेंट होता है हर पर्टिकुलर ईयर के लिए। अब कंसीडर करते हैं प्रीवियस एग्जांपल जो हमने सिंपल इंटरेस्ट में लिया था, उसी के बिहाफ पर हम कैलकुलेट करते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट को। एंड सो सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट ईयर के लिए। सो फर्स्ट ईयर का जो हमारा इंटरेस्ट निकलेगा वो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट था 1000 एट रेट 10 और फर्स्ट ईयर है तो 1। नाउ यहाँ से हमारा जो फर्स्ट ईयर के लिए इंटरेस्ट निकलेगा दैट वुड बी 100 रुपीज़। अब गाइस यहाँ पे हमारा जो प्रिंसिपल होगा फॉर सेकेंड ईयर वो चेंज हो जाएगा, क्योंकि हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट में जो प्रिंसिपल है वो चेंज होता रहता है। So principal for second year जो हमें मिलेगा दैट इज़ 1000 प्लस 100 रुपीज़, तो ये हो जाएगा हमारा 1100 रुपीज़। अब सेकेंड ईयर के लिए अगर हम इंटरेस्ट को कैलकुलेट करें, सो 1100 into ten into one divided by hundred, so यहाँ से हमारा सेकेंड ईयर के लिए जो इंटरेस्ट निकला वो 110 निकला। अब हम प्रिंसिपल अमाउंट देखते हैं for third year. So third year के लिए अगर हम प्रिंसिपल अमाउंट देखेंगे तो 1100 plus 110, so it would be 1021, so 1210 ये हमारा प्रिंसिपल अमाउंट हो गया फॉर थर्ड ईयर। सो अब हम कैलकुलेट करते हैं थर्ड ईयर का interest. So 1210 into ten into one divided by hundred, so it would be 121। अब जो हमारा फाइनल अमाउंट होगा इट वुड बी 1210 प्लस 121। सो ये जो हमारा फाइनल अमाउंट बनेगा दैट इज 113। सो गाइज ये हो गया long method for calculating CI। अब हम एक शॉर्ट मेथड की बात करते हैं, that is by using formula. अब ये हमारा फॉर्मूला है for calculating your final amount. Final amount में हम प्रिंसिपल को मल्टीप्लाई करते हैं बाय 1 प्लस रेट, एंड यहाँ पे रेट जो होगा हमारा डेसिमल फॉर्म में होगा, ये आपको ध्यान रखना है। एंड उसकी वैल्यू फीड करेंगे एंड आफ्टर दैट आपको उसकी पावर लगानी है इन जो आपकी टाइम की वैल्यू है। अब हम इस पर्टिकुलर होल सिनेरियो को कंसीडर करते हैं by substituting values in formula. So guys, अगर हम वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करें तो अमाउंट विल बी, प्रिंसिपल हमारा वन थाउजेंड रुपीज़ था इंटू रेट हमारा क्या था, आ, मैंने टेन परसेंट रेट कंसीडर करा था, तो it would be ten divided by hundred, so point one, zero point one, और इसकी पावर हमारा जो टाइम है थ्री इयर्स ये लग जाएगी। नाउ सो ये होगा वन थाउजेंड इंटू वन पॉइंट वन की पावर थ्री। सो इलेवन का अगर हम क्यूब निकालें तो it would be one one three and यहाँ पे हमारा डेसिमल लग जाएगा into ten thousand, oh sorry one thousand. So हमारा जो फाइनल अमाउंट निकल के आएगा that will be one thousand three hundred thirty one. So guys ये हमारा हो गया फाइनल अमाउंट जो हमें सी आई के लिए मिलेगा आफ्टर थ्री इयर्स। बट यहाँ से हमें सी आई अगर कैलकुलेट करना है तो इट इज़ सो सिंपल, आपको सेकंड फॉर्मूला यूज़ करना, दैट इज़ आपका जो अमाउंट आया है उससे प्रिंसिपल को सब्सट्रैक्ट कर देना है। सो प्रिंस सॉरी अमाउंट आपका है वन थ्री थ्री वन माइनस आपका जो प्रिंसिपल था वन थाउजेंड। सो आपका जो इंटरेस्ट निकल के आया थ्री हंड्रेड थर्टी वन रुपीज़। अब गाइज यहाँ से आप एक चीज़ चेक कर सकते हैं, जब हम अपने सिंपल इंटरेस्ट की बात कर रहे थे तो वहाँ पे हमारा जो इंटरेस्ट हमें मिला था वो था थ्री हंड्रेड रुपीज़, बट हमने कंपाउंड इंटरेस्ट से जो इंटरेस्ट को कैलकुलेट करा वो हमारा है थ्री हंड्रेड थर्टी वन। सो यहाँ से हमें एक कंक्लूज़न मिलता है कि हमारा जो इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट के बेसिस पर निकलता है वो हमेशा ज़्यादा होता है rather than simple interest. And यही रीज़न है हमारा जिस वजह से हमारे Finance में कंपाउंड इंटरेस्ट को ज़्यादा वैल्यू दी जाती है rather than simple interest. Means हम ज़्यादा टाइम कंपाउंड इंटरेस्ट को ही फोकस करते हैं। नाउ गाइस कई बार ऐसा होता है कि हमारा जो, अ, पर्टिकुलर रेट होता है वो चेंज होता रहता है। अब वो चेंज होने की कई फ्रिक्वेंसीज होती हैं, सो उसी फ्रिक्वेंसी के बेसिस पर हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करते हैं, that is our compounding frequency. अब कंपाउंडिंग फ्रिक्वेंसी की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहला हमारा एनुअल कंपाउंडिंग है। अब एनुअल कंपाउंडिंग का मीन्स गाइस जो अभी हमने रिसेंटली स्लाइड्स में पढ़ा है वही है, मीन्स पर एनम हमारा जो रेट है वो है। बट फ्रिक्वेंसी कंपाउंडिंग में क्या होता है, हमारा जो रेट होता है वो चेंज होता है, आइदर वो ईयर में टू टाइम्स हो दैट इज सेमी एनुअली, या फिर quarterly means four times, monthly means twelve times, and continuous compounding होती है जिसमें रेगुलरली हमारा जो रेट है वो चेंज होता रहता है। तो इन पर्टिकुलर कंडीशंस में हम किस तरह से कंपाउंड इंटरेस्ट को कैलकुलेट करते हैं, अब इसकी बात करते हैं। सो, हमने एनुअली समझ लिया, एनुअली में नॉर्मल है, कोई इशू नहीं है। बट यहाँ पर जो हमारा जब हमारा रेट है वो अगर साल में दो बार चेंज हो रहा है या फिर चार बार चेंज हो रहा है या फिर बारह बार चेंज हो रहा है, तो तब हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। सो अमाउंट का फॉर्मूला आपको सिंपल सा याद है, बस आपको उसमें क्या करना है, आपको उसमें एक वाई फैक्टर इंक्लूड कर देना है। अब ये बेसिकली वाई फैक्टर क्या है, अब ये वाई की जो आपकी वैल्यू होगी ये या तो टू होगी, फोर होगी या ट्वेल्व होगी। मीन्स अगर आपका इंटरेस्ट सेमी एनुअली कैलकुलेट हो रहा है तो टू रहेगा, अगर क्वार्टरली हो रहा है तो फोर रहेगा, अगर मंथली है तो फिर ट्वेल्व रहेगा। अब यहाँ पे आपका फॉर्मूले में क्या करना है, principal into one plus rate, आपको रेट को वाई से डिवाइड करना है, जो भी अमाउंट अगर सेमी है तो टू से डिवाइड करना है और टाइम को उसी पर्टिकुलर अमाउंट से मल्टीप्लाई कर देना है। अगर सेमी अगर सेमी है तो टू टू से मल्टीप्लाई करेंगे, क्वार्टरली है तो रेट को फोर से डिवाइड करना है एंड टाइम को फोर से मल्टीप्लाई करना है, अगर मंथली है तो रेट को ट्वेल्व से डिवाइड करना है एंड टाइम को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आपको वाई फैक्टर को इंट्रोड्यूस करना है। वाई मीन्स क्या है, आपकी जो भी फ्रिक्वेंसी रहेगी। एंड लास्ट आपकी जो फ्रिक्वेंसी आती है दैट इज़ कंटिन्यूस कंपाउंडिंग। इसके लिए थोड़ा सा फॉर्मूले में डिफरेंस है। यहाँ पे आपको क्या करना होता है, एक मैथमेटिकल कांस्टेंट को इंट्रोड्यूस करना होता है दैट इज़ ई, जिसकी वैल्यू है two point seven one. And simple आपको प्रिंसिपल इंटू ई की पावर आपका जो रेट होगा इंटू टाइम जो भी चेंज हो रहा है, सो, ये आपको रखना है। एंड आपके जो कंटिन्यूस कंपाउंडिंग के अकॉर्डिंग जो आपका अमाउंट होगा वो आपको कैलकुलेट हो जाएगा। So guys this is about the techniques of time value of money. I hope time value of money से रिलेटेड आपके जो कॉन्सेप्ट है, जो टेक्निक्स मैंने आपसे डिस्कस करी हैं, क्या क्या रीजंस हैं एंड क्या मीनिंग है time value of money का, वो आपको क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी डाउट है आपके माइंड में regarding the time value of money तो आप उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन करें and we will answer it. And guys अगर आप रेगुलेटरी बॉडी रिलेटेड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और आपको एक ऐसा इकोसिस्टम चाहिए जो आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करे, तो आप हमसे कनेक्ट हो सकते हो on our Instagram, Telegram and YouTube channel. वहाँ पर हम कंटिन्यूस अपडेट करते रहते हैं। So guys thanks for watching. मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। टिल then good bye, जय हिंद।